हल्दवानी के सर्किट हाउस में सांसा दाजय भट की अध्यक्षिता में दिशा की बैठक की दिशा उस वक्त बदल गई जब विधायक ने हंगामा कर दिया विधायक और जिलाधिकारी के बीच में जमकर बहस वी पूरा मामला आपदा के तहट गौला नदी में चैनलाइजेशन को लेकर था इसमें सिचाई विभाग द्वारा वर्तमान में पोकलेंड लगा कर काम किया जा रहा है जबकि विधायक ने सिचाई विभाग को काम दिये समय तक ये भहस चलती रही अंत में सांसत को कहना पड़ा कि आखिर जिले में ये चल क्या रहा है बैठक के बाद सांसत इसे मामूली सी घटना बताते हुए टालती नजर आए जबकि लालकों विधायक मोहन सिंग बिष्ट ने अधिकारियों पर जंता के प्रती गंभीर ना होते हैं और उसके बाद जाभ सुलज़ गई आप कोई भी और दिकार्यों सबका लक्से है कि जंता को अधिक आत्मक हम्तिक से अधिक जो आ हैंनकी सुख सुवधा का ध्यान रखे उनकी जो हैं उसका ध्यान रखें इसी लिए सामज सामन्यस्य के लिए इस点 मांदिखती यह इसका नाम रखा गया है है यही तो सामंजसी इसमन होता है जो आधिकारी धिलाई कर रहे हैं जो गलत काम करुए हैं जो मिस इंफ़ोरमेशन दे रहे हैं गलत इंफ़ोरमेशन देंगे औन पर तो बहुत खराब कारवाई भी कि इसलिए चोटी वोटी गलत फेमियों में कोई चीज होती है तो वह हो जाता है कि कोई खास बात की दिक्कते हैं थी विबागु मैं आपस वे तालमेल नहोने की वैसे यह सुरक्षा की कारी चौकि सरकार की और से पैसी की कोई कमी नहीं मानी मुखीमांतरी जी नहीं अभी आ अज तक भी अभी जन जगहों पर चैनलाजिसित का काम होना था वहां पर काम शुरूव नहीं हो पाए तो इसी को लेकर आज गाच्ची छुई है और माननी सांसच जी ने भी इस पर सुरूप से काया कि शिजाई भाग कारी को करेगा और तुरंत कारी को करेगा तो मुझे उम अगर कल से भी अगर वहाँ पर राहत बचाव के कारी शुरू नहीं होए तो मैं स्वेंग अपने खर्ची से कारी शुरू कर रहूँगा